आज ही क्यों नहीं हिंदी कहाने यह एक बार की बात है एक शिष्य अपने गुरू का बहुत आदर सम्मान किया करता था गुरू भी अपने इस शिष्य से बहुत स्थने करते थे लेकिन वे शिष्य अपने अध्यान के प्रती आलसी और स्वभाव से दिर्ग सूत्री था सदा स्वाध्याय से दूर भागने की कोशिश करता तथा आज के काम को कल के लिए छोड़ दिया करता था अब गुरुजी कुछ चिंतित रहने लगे कि कहीं उनका ये शिष्य अपने जीवन संग्राम में पराजित न हो जाए आलस से में व्यक्ति को आकर्मणे बनाने की पूरी समर्थ होती है ऐसा व्यक्ति बिना परिश्टम के ही फलो पव्योग की कामना करता है वह शिग्र निड़ने नहीं ले सकता और यदि ले भी लेता है तो उसे कार्यवन्दिन्त नहीं कर पाता है यहां तक की वह अपने पर्यावरण के प्रती भी सजग नहीं रहता है और ना भाग के द्वारा प्रदत सुवव सरों को अलाव उठाने की कला में प्रवीन हो पाता है उन्होंने मन ही मन अपने शिष्य के कल्याण के लिए एक योजना बनाई एक दिन एक काले पत्थर का टुकड़ा उसके हाथ में देते हुए गुरु जी ने कहा मैं तुम्हें ये जादुई पत्थर का टुकड़ा दो दिन के लिए दे रहा हूँ कहीं दूसरे गाउं जा रहा हूँ जिस भी लोहे की वस्तिय को तुम इससे स्पर्श करोगे वैस स्वर्ण में परिवर्तित हो जाएगी पर याद रहे कि दूसरे दिन सूर्यास्त के पश्चात मैं इसे तुमसे वापस ले लूँगा शिश इस सुवसर को पाकर बहुत परसन हुआ लेकिन आलसी होने की कारण उसने अपना पहला दिन ये कलपना करते करते बिता दिया कि जब उसके पास बहुत सारा स्वर्ण होगा तब वह कितना परसन, सुखी, सम्रिद और संतुष्ट रहेगा इतने नौकर चाकर होंगे कि उसे पानी पीने के लिए भी नहीं उठना पड़ेगा फिर दूसरे दिन जब वह प्रते काल जागा उसे अच्छी तरह से समर्ण था कि आज स्वर्ण पाने का दूसरा और अंतिम दिन है उसने मन में पक्का विचार किया कि आज वह गुरुजी द्वारा दिये गए काले पत्थर का लाब जरूर उठाएगा उसने निश्चाई किया कि वह बाजार से लोहे के बड़े-बड़े समान खरीद कर लाएगा और उन्हें स्वर्ण में परिवर्तित कर देगा दिन बीटता गया पर वह इसी सोच में बैठा रहा कि अभी तो बहुत समय है कभी भी बाजार जाकर समान लेता जाएगा उसने सोचा कि अब तो दोपहर का भोजन करने के पश्चाथ ही समान लेने निकलूँगा परंतू भोजन करने के बाद उसे विश्राम करने की आदत थी और उसने बजाए उठके मेहनत करने के थोड़ी दिर आराम करना उचित समझा पर आलस्य से परिपोर्ण उसका शरीर नींद की गहराईयों में खो गया और जब वो उठा तो सुर्यास्त होने को था अब वो जल्दी जल्दी बाजार की तरफ भागने लगा पर रास्ते में ही उसे गुरूजी मिल गए उनको देखते ही वै उनके चर्णों पर गिर कर उस जादोई पत्थर को एक दिन और आपने पास रखने के लिए याचना करने लगा लेकिन गुरूजी नहीं माने पर उस शिष्य का धनी होने का सपना चूर चूर हो गया पर इस घटना की वज़े से शिष्य को एक बहुत बड़ी सीख मिल गई उसे अपने आलस से पर पच्टावा होने लगा वैस समझ गया कि आलस से उसके जीवन के लिए अभिशाप है और उसने प्रण किया कि अब वह कभी भी काम से जी नहीं चुराएगा और एक करमट सजन और सक्रिय व्यक्ति बन दिखाएगा कहानी की सिक्षा दोस्तों जीवन में हर किसी को एक से बढ़कर एक अफसर मिलते हैं पर कई लोग इन्हें अपने आलस से के कारण गवा देते हैं इसलिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि यदि आप सफल, सुखी, भागेशाली, धनी, अ अथवा महान बनना चाहते हैं तो आलस और दिर्ग सुतरता को त्याग कर अपने अंदर विवेक, कश्ट साध्य श्रम और सतत जागरुकता जैसे गुणों का विक्सित कीजिए और जब कभी आपके मन में किसी आवश्यक काम को तालने का विचार आए तो स्वयम से एक प्र करके जुरू बता है चानल परने हो तो सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस करके ओल पर सट कर दें ताकि यसी डेर सारी कहानिया हम आप तक लाते रहें मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए